Hello guys, welcome back to my channel. आइए शुरू करते हैं general एंड आई का नेक्स्ट एपिसोड। बाइपिंग अपने फ्रेंड जियांग की मेडिसिन के लिए उसी जगह पहुँच जाती है जहाँ शू बेजी उस लड़की फेंग जियांग के साथ रहता है। लेकिन वो एक लड़की नहीं बल्कि एक लड़के के वेश में वहाँ जाती है। हालाँकि मेरे को तो वो सेम ही दिखती है। और तब उसका सामना फेंग जियांग से होता है। फेंग जियांग उसे पहचान जाती है और कहती है कि तुम यहाँ क्यों आई हो। बाइपिंग जवाब देती है कि मुझे मेरी फ्रेंड जियांग के लिए मेडिसिन चाहिए और यहाँ से अच्छे हर्ब्स कहीं नहीं मिल सकते, इसलिए मैं यहाँ आई हूँ। इस मौके का फ़ायदा उठाकर फेन जियांग बाइपिंग से एक शर्त लगाती है और कहती है कि हम दोनों एक गेम खेलेंगे। अगर इस गेम में तुम जीती तो तुम अपनी फ्रेंड जियांग के लिए जो मेडिसिन चाहो लेकर जा सकती हो, लेकिन अगर मैं जीती तो तुम्हारे पास जो कुछ भी है वो सब कुछ मेरा हो जाएगा। और बाइपिंग इस शर्त के लिए रेडी हो जाती है। लेकिन बाइपिंग की भी एक शर्त होती है कि इस गेम को ब्लाइंडली खेला जाएगा और इसलिए फेंग जियांग शू बेजी के पास जाती है क्योंकि फेंग क्योंकि फेंग जियांग को ब्लाइंडली इस गेम को खेलना नहीं आता था। फेंग जियांग अपनी जगह शू बेजी को बाइपिंग के साथ गेम खेलने के लिए कहती है। हालाँकि शू बेजी नहीं जानता था कि जिस लड़के के बारे में फेंग जियांग बात कर रही है वो कोई लड़का नहीं बल्कि लड़की है और उसकी बाइपिंग है। सो शू बेजी भी इस गेम को खेलने के लिए रेडी हो जाता है। गेम शुरू होता है। शू बेजी और बाइपिंग के मोहरे मैदान में आ जाते हैं। सभी लोग इस गेम को वेरी इंटरेस्टिंगली देखने लगते हैं। शू बेजी और बाइपिंग अलग अलग रूम्स में बैठे हुए होते हैं और उन्हें वहीं से अपने मोहरों को चाल बतानी होती है, लेकिन दोनों एक दूसरे को देख नहीं सकते। सो एक तरफ शू बेजी चाल बताना स्टार्ट करता है और दूसरी तरफ से बाइपिंग उसकी चाल का जवाब देती है। बाइपिंग के खेलने के तरीके से शू बेजी को वो पल याद आ जाता है जब एक बार वो बाइपिंग के साथ इस गेम को खेल रहा था। वहीं दूसरे कमरे में बाइपिंग इस खेल को खेलते वक्त सामने वाले की चालों से समझ जाती है कि ये तो शू बेजी है, क्योंकि इस गेम को इस तरह से उसके अलावा और कोई नहीं खेल सकता। वहीं गेम की चालों की वजह से शू बेजी को थोड़ा सा वक्त तो लगता है, लेकिन फाइनली वो भी समझ जाता है कि ये तो बाइपिंग होनी चाहिए। बट वो श्योर नहीं होता क्योंकि उसके अकॉर्डिंग तो बाइपिंग मर चुकी है। फेंग जियांग बाइपिंग से कहती है कि इस बार तुम ये गेम जीत चुकी हो, नीचे गोडाउन में जाओ और जो भी मेडिसिन तुम्हें चाहिए तुम ले लो। वहीं शू बेजी भी उस खेलने वाली आवाज़ का पीछा करते करते वहाँ तक पहुँच जाता है, लेकिन उसे वहाँ बाइपिंग नहीं मिलती क्योंकि उस समय तक बाइपिंग गोडाउन में जा चुकी होती है। लेकिन ये सब देखकर फेंग जिंग को बहुत जलन होती है। दूसरी ओर बाइपिंग जब गोडाउन में पहुंचती है तो उसे शू बेजी द्वारा बनाई हुई अपनी पेंटिंग दिखाई देती है और उस पेंटिंग को देखकर वो रोने लगती है। तभी वहाँ फेंग आ जाती है और बाइपिंग की गर्दन पर तलवार रखते हुए कहती है कि तुम्हें यह वापस नहीं आना चाहिए था, अब तुम क्या चाहती हो? वैसे भी मेरी और शू बेजी की शादी हो चुकी है और वो मुझे अपना चुका है। तुम्हारे लिए अच्छा यही होगा कि तुम हमारी ज़िंदगी से लौट जाओ।
ये सुन के बाइपिंग रोने लगती है और वहाँ से जाने लगती है, लेकिन जाते जाते वो फेंग से कहकर जाती है कि शूबेजी को मेरा एक मैसेज देना, उससे कहना कि हेजिया ने पूरी दुनिया में तबाही मचा रखी है और सिर्फ एक वही है जो उसे रोक सकता है। दूसरी ओर अपने पति की मौत की खबर सुनकर और अपनी बीमारी से दुखी होकर जियांग खुद को फांसी लगाने की कोशिश करती है, लेकिन सही समय पर बाइपिंग वहां पहुंच जाती है और उसे ऐसा करने से रोक देती है। इसके बाद वो जियांग को समझाती है और जियांग बाइपिंग से वादा करती है कि वो आगे से कभी भी अपनी ज़िंदगी लेने की कोशिश नहीं करेगी। दूसरी ओर जिन स्टेट में किंग साइमा खुद को बहुत मजबूर पाते हैं, क्योंकि हेजिया अपनी पूरी आर्मी के साथ जिन स्टेट के बहुत करीब पहुंच चुका है और उनके पास अपने जिन स्टेट को बचाने का कोई ऑप्शन नहीं। सो अपने सैनिकों की बहुत रिक्वेस्ट करने के बाद वो अपनी रानी के साथ जिन स्टेट को छोड़कर चले जाते हैं। वहीं हेजिया सत्ता के नशे में पूरी तरह से चूर हो चुका है और अब कोई भी नहीं है जो उसको स्टॉप कर सके। वो जिन स्टेट को बुरी तरह से तहस नहस कर देता है और आग लगा देता है। ये देखकर दूर खड़े हुए किंग साइमा की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो शू बेजी को याद करने लगते हैं। फेंग बाइपिंग से मिलने उस जगह जाती है जहां बाइपिंग रह रही होती है। वो बाइपिंग को एक ऑफर देती है कि मैं तुम्हें यहाँ से निकलने में मदद करूंगी, लेकिन तुम यहाँ लौटकर वापस मत आना। शायद फेंग को डर था कि बाइपिंग के जिंदा होने की खबर शूबेजी तक पहुंच गई तो शूबेजी वापस बाइपिंग के पास चला जाएगा, लेकिन बाइपिंग उसके ऑफर के लिए मना कर देती है। दूसरी ओर शूबेजी जियाओयान पवेलियन छोड़कर जाने की बात करता है, क्योंकि अब उसे जिन स्टेट की हेल्प करनी थी। फेंग भरे हुए आंखों के साथ शूबेजी को विदा करती है। शूबेजी उसे अपनी याद के तौर पर एक जेड पेंडेंट गिफ्ट करता है। फेंग समझ चुकी थी कि चाहे बाइपिंग जिंदा हो या मर चुकी हो, लेकिन शूबेजी उसे कभी भी नहीं अपनाएगा, इसलिए वो बाइपिंग को एक लेटर लिखती है और उसमें कहती है कि अपने बूढ़े होने का इंतज़ार मत करो, तुम्हें जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी शूबेजी से मिल जाना चाहिए। इस बार शायद इस खत का बाइपिंग पर बहुत असर पड़ता है। वो अपनी फ्रेंड जियांग से कहती है कि मैं शूबेजी के पास जाना चाहती हूँ। शूबेजी हमेशा की तरह बाइपिंग की कब्र के पास बैठा होता है और उससे बातें कर रहा होता है कि मैं आज भी तुम्हें महसूस कर सकता हूँ। पीछे खड़ी हुई बाइपिंग ये सब सुन रही होती है और उसकी आंखों में शूबेजी का सच्चा प्यार देखकर आंसू आ जाते हैं। शूबेजी जब पीछे मुड़कर देखता है तो उसे अपने सामने बाइपिंग दिखाई देती है और उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं होता। वो बाइपिंग को छूकर देखता है कि कहीं ये उसका सपना तो नहीं, लेकिन जब उसे यकीन हो जाता है कि बाइपिंग सच में उसके सामने खड़ी है तो वो बिना रुके उसे किस कर लेता है। इसके बाद वो बाइपिंग से कहता है कि अब दोबारा तुम कभी भी मुझे छोड़ के जाने की कोशिश भी मत करना, हम एक नई शुरुआत करेंगे। इसके बाद बाइपिंग उसे अपने साथ अपने घर ले जाती है और उसे समझाती है कि अब हमें हम दोनों को मिलकर हेजिया का सामना करना है। इसके बाद बाइपिंग किचन में जाती है और शूबेजी के लिए कुछ खाने के लिए बनाने लगती है और शूबेजी उसे प्यार से देखने लगता है।
शू बेजी को उसके हाथ का बना हुआ खाना बहुत पसंद आता है। इसके बाद शू बेजी उससे पूछता है, तुम अभी तक सिंगल हो, क्या तुमने शादी नहीं की? तो बाइपिंग शू बेजी को जवाब देती है कि नहीं, मैं सिंगल नहीं हूँ। तो शू बेजी इस बात का मतलब समझता है कि शायद बाइपिंग की ज़िंदगी में कोई और आ चुका है। वो वहाँ से उठकर जाने लगता है। लेकिन तभी बाइपिंग मुस्कुराते हुए जवाब देती है कि मेरी ज़िंदगी में जो है उसका नाम शैन जियांग है और उसकी उम्र तीन साल की है। ये सुनते ही जाता हुआ शू बेजी रुक जाता है और शौक होकर बाइपिंग को देखने लगता है। इसके बाद बाइपिंग शू बेजी को बताती है कि तुम ठीक समझ रहे हो, वो हम दोनों का बेटा है और उसके अलावा मेरी ज़िंदगी में कोई नहीं है। ये सुन के शू बेजी बहुत खुश होता है और बाइपिंग को ऐसे पकड़ लेता है जैसे कि वो कभी भी उसे खुद से दूर नहीं जाने देगा। और फिर दोनों अपने प्यार की दुनिया में खो जाते हैं। अगली सुबह शू बेजी की ज़िंदगी की सबसे खूबसूरत सुबह थी, क्योंकि उसकी बाहों में उसकी बाइपिंग लेटी हुई थी। इसके बाद शू बेजी और बाइपिंग मिलकर हेजिया का सामना करने का डिसाइड करते हैं। दूसरी ओर बाइलैंड प्रिंसेस जब अपने दरबार में पहुंचती है तो सभी दरबारी उससे विनती करते हैं कि आप हेजिया के हाथों में अपने राज्य की बागडोर मत देना। वहीं एक आदमी हेजिया को जाकर खबर देता है कि आज बहुत दिनों के बाद प्रिंसेस कोर्ट में आई थी और उन लोगों के बीच में क्या बातें हुई मुझे नहीं पता। इसके बाद बाइलन प्रिंसेस उस लड़की को बुलाती है जिसे उसने हेजिया के पास उसकी खिदमत के लिए भेजा था, लेकिन एक्चुअली वो लड़की प्रिंसेस की भेजी हुई एक जासूस थी। वो लड़की उसे बताती है कि आपको हेजिया को कंट्रोल करना होगा क्योंकि हेजिया कभी भी विद्रोही हो सकता है। दूसरी ओर बाइपिंग शू बेजी और अपने कुछ लोगों के साथ लियांग स्टेट के General के पास पहुंच जाती है उनकी मदद करने के लिए। General बाइपिंग को देखकर पहले तो शौक हो जाता है, लेकिन जब उसे विश्वास हो जाता है कि ये सच में जिंदा है तो वो बहुत खुश होता है और उसके अंदर एक उम्मीद आ जाती है कि शायद अब वो लोग मिलकर हेजिया को रोक सकते हैं। शू बेजी बाइपिंग से कहता है कि अब तुम मुझे छोड़कर कभी मत जाना और इस वक्त सबसे पहले मुझे अपने भाई किंग साइमा को ढूंढना है। तो बाइपिंग शू बेजी से वादा करती है कि मैं तुम्हें कभी भी अकेला छोड़कर नहीं जाऊंगी। बेचारा किंग साइमा अपनी रानी के साथ एक छोटी सी झोपड़ी में छुपा हुआ होता है, लेकिन वहाँ भी बाइलन स्टेट के आर्मी पहुँच जाती है। उधर याओशियान हेजिया से बात करती है और उसे कहती है कि मैंने तुम्हें कभी भी बाइलन का राजा नहीं बनाया है, यहाँ की प्रिंसेस अभी भी मैं हूँ। इसके बाद वो हेजिया का हाथ अपने पेट पर रखती है और उसे बच, अपने बच्चे का वास्ता देते हुए कहती है कि तुम अभी भी रुक सकते हो, इस सब की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन हेजिया को जैसे उसकी बातों से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। वो कहता है कि जो कुछ भी मेरे साथ हुआ था और मेरे माता पिता के साथ हुआ था, मैं उस सब का बदला लेना चाहता हूँ और लेकर ही रहूँगा।
इसके बाद हेजिया याओशियान के साथ क्या करता है ये तो नहीं दिखाया जाता, लेकिन हेजिया तुरंत बाइलन के राजा की राजगद्दी पर जाकर बैठ जाता है और सभी ऑफिशियल से कहता है कि प्रिंसेस ने अब मुझे यहाँ का राजा बना दिया है। वहीं किंग साइमा पर जब बाइलन आर्मी अटैक कर देती है तो शू बेजी वहाँ उसे बचाने के लिए पहुँच जाता है और किंग साइमा की हालत देखकर उसे बहुत दुख होता है। वहीं हेजिया को पता चल चुका है कि जिस लड़की को उसकी खिदमत के लिए रखा गया था वो एक्चुअली प्राइम मिनिस्टर गोई और बाइलन प्रिंसेस की भेजी हुई एक जासूस थी। वहीं जेल में बंद प्राइम मिनिस्टर गोई के पास जब ये खबर पहुंचती है कि हेजिया बाइलन की राजगद्दी पर बैठ चुका है तो वो समझ जाता है कि प्रिंसेस की जान खतरे में है। वो वहाँ से निकलने के लिए बहुत हाथ पैर मारता है, लेकिन कोई उसकी बात नहीं सुनता। तभी हेजिया प्राइम मिनिस्टर गोई के पास एक गिफ्ट भेजता है और उस बॉक्स को जब प्राइम मिनिस्टर खोलकर देखता है तो उसमें उस जासूस लड़की की कटी हुई उंगली पाई जाती है। प्राइम मिनिस्टर गोई समझ जाता है कि अब सब कुछ खत्म हो चुका है और सब कुछ हेजिया के हाथों में जा चुका है, इसलिए वो मजबूरी में सुसाइड कर लेता है। शुबेजी वाइबिंग से कहता है कि किंग साइमा की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है, इसलिए मुझे कुछ समय तक इनके पास ही रहना होगा। तो बाइपिंग कहती है कि तुम उनका ध्यान रखो और बाकी सबकी चिंता मत करो, वो सब मैं संभाल लूँगी। ये सुन के शुबेजी बाइपिंग को अपने गले से लगा लेता है और इसी के साथ आज का रॉकिंग एपिसोड मैं ख़त्म करती हूँ। तो ये एपिसोड आपको कैसा लगा आप लोग मुझे comment बॉक्स में प्लीज़ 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 ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वेट कीजिएगा मेरे नेक्स्ट वीडियो का। सो, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Till then tata, bye bye, sayonara and take care.